गाइस, स्वागत है एक और नया वीडियो में। आज की इस वाले वीडियो में एक बहुत ही बड़ा बैड न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ और मेरे को भी पता नहीं कैसा फीलिंग हो रहा है, मैं आप लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा हूँ। पहली बात तो मैं जो पर्सन है उसका नाम और कौन सी कंपनी में काम कर रहा था, कहाँ से बिलोंग करता है, मैं ये सारी चीज़ें डिटेल में आप लोगों को बता नहीं सकता, ये चीज़ हाइड रखनी पड़ेगी मेरे को। अभी रिसेंटली एक बहुत ही दुखद कहानी है जो मेरे मेरे एक मतलब मैं जानता हूँ एक रेडियोग्राफर है, उनके साथ हुआ है जो किसी के साथ ना हो, और आप लोग की इससे एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी के हिसाब से आप एक लर्निंग लेसन ले सकते हो, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, तब सारे रेडियोग्राफर जो इंडियन कम्युनिटी है, जो इंडियन रेडियोग्राफर्स है, उन लोगों के पास पहुंचे और ये लोग सतर्क हो जाए, ठीक है। अभी रिसेंटली एक कंपनी में एक इंडिया से एक रेडियोग्राफर आया था और उन्होंने पहले जो थ्री मंथ की प्रोविजन होती है, पहली बार फेल किया, फिर दूसरी बार उन्होंने अपॉर्चुनिटी दिया, उसमें भी फेल किया, फिर तीसरी बार में उन्होंने एक्शन लिया, आ, उनको वापस इंडिया भेज रहे। क्यों इंडिया भेज रहे? क्योंकि उन्होंने उन, उन्होंने जो मिनिमम क्राइटेरिया होती है आपकी कॉन्ट्रैक्ट की, तीन महीने में उसको पूरा करना होता है प्रोविजन, आपको इंडिपेंडेंटली चीज़ें करना आना चाहिए, आप एक्सरे में हो, सीटी में हो, एमआरआई में हो, डजेंट मैटर, लेकिन आपको तीन महीने के अंदर अंदर आ जाना चाहिए। अगर तीन महीना नहीं आता है फिर वो लोग आपको दो महीने का फिर से एक टाइम देते, दो तीन महीने का फिर से एक टाइम देते, उसमें भी नहीं होता है, फिर कुछ नहीं कर सकते। तो ये जो बंदा है या बंदी है, जो भी, मैं नाम नहीं बता सकता, तो वो उन्होंने तीन अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया, तीसरी बार में भी वो फेल हो गए। तो फिर ऑर्गेनाइजेशन ने डिसीजन लिया कि उनको वापस भेजेंगे, इंडिया वापस भेजेंगे, क्योंकि ये इस जॉब के लिए कैपेबल नहीं है या कम कॉम्पिटेंट नहीं है, मतलब ये जॉब नहीं कर सकती या अप टू the mark नहीं है। सो हालांकि बहुत ही बैड न्यूज़ है, मेरे को खुद को बुरा लग रहा है ऐसे शेयर करते हुए, फिर भी मैं इसको शेयर कर रहा हूँ कि लोग इसको लर्न एज ए लर्निंग ले ले। जो लोग मेरे को अभी मैसेज कर रहे हैं, मेरे को तीन महीना हो गया, चार महीना हो गया, छह महीना एक्सपीरियंस हो गया, मैं यूके आना चाहता हूँ, रजिस्टर्ड कर लिया एसीबीसी से, थोड़ा सा धीरज रखो। ये जो रेडियोग्राफर था, इनको तीन साल का इंडिया में एक्सपीरियंस था और इन्हें अच्छे से काम करा हुआ था, फिर भी यहाँ पे आके एडजस्ट नहीं कर पाए, प्रोबेशन को क्लियर नहीं कर पाए। उसका हस्बैंड के साथ आई थी, हस्बैंड हस्बैंड भी उनकी डिपेंडेंट में था। अब हस्बैंड को भी वापस जाना पड़ेगा, इनको भी वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि इनको दूसरी जगह यहाँ पे जॉब मिल नहीं सकता। इसीलिए नहीं मिल सकता क्योंकि कहीं और अप्लाई करेंगे तो जो नया ऑर्गेनाइजेशन है ये पुराना ऑर्गेनाइजेशन को पूछेगा क्यों इनने इसको आपने निकाला या क्यों ये जॉब छोड़ के गई, ये सारे डिटेल यहाँ पे पूछते हैं। तो फिर वो तो ऑब्वियसली ये नहीं बताएंगे कि ये बहुत अच्छा रेडियोग्राफर है इसीलिए हमने निकाल दिया। ऑब्वियसली बताएंगे भाई ये तीन बार हमने इनको चांस दिया है प्रोविजन क्लियर करने के लिए, प्रोविजन नहीं क्लियर कर पाई, इसीलिए हमने निकाला है, तो दूसरी जगह लेंगे नहीं। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम ये इनके साथ है कि आप घर वाले को क्या बताएंगे, ये घर वाले को, दोस्तों को क्या बताएंगे कि लंदन से वापस आ गया, उन्होंने निकाल दिया, या ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मैं समझ सकता हूँ रेडियोग्राफर के ऊपर क्या गुजर रहा है अभी, लेकिन आप लोग इसको एक लर्निंग पॉइंट के हिसाब से लो। जल्दबाजी नहीं करना है सबसे पहले, ठीक है? सबसे पहले जल्दबाजी नहीं करना है। मेरे सजेशन के हिसाब से दो से ढाई साल इंडिया में अच्छे से एक्सपीरियंस करो, सारा चीजें सीखो। जरूरी नहीं कि आप सिटी एमआरआई सब सीखो, एक मोडालिटी पे भी हो उस मोडालिटी को कंप्लीटली सीखने की कोशिश करो जहाँ जाके आपको बाद में दिक्कत ना आए, ठीक है? मैं पर्सनली आपको तीन सजेशन देना चाहता हूं, अगर ऐसा इंसिडेंट या ऐसा सिचुएशन आपके सामने आ जाए तो इसको अवॉइड कैसे करना है। सबसे पहला क्या है, आप जिस भी नया जगह जाते हो, नया हॉस्पिटल में जाते हो, तो वहां पे आपको पहला एक हफ्ते में, दो हफ्ते में आपको पता चल जाता है कि इस हॉस्पिटल का क्या सिनेरियो है, ये हॉस्पिटल की डिमांड क्या है और मैं क्या डिलीवर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो लेवल है इस हॉस्पिटल को मैच कर रहा है कि मैं ऊपर हूँ कि हॉस्पिटल की लेवल ऊपर है। ये आपको एक हफ्ते में असेस कर लेना चाहिए अपने आप से। उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि आपको खुद से थोड़ा पुश करना है आपको, तो आप अपने आप को पुश करिए, बुक्स निकालिए, इंटरनेट में निकालिए, पढ़ाई करिए, जो जो चीजें आपको नहीं आता है पढ़ाई करिए, सीनियर्स की हेल्प लीजिए। ऐसा नहीं कि यहाँ पे जो रेडियोग्राफर है वो हेल्प नहीं करते, बहुत हेल्प करते हैं, लेकिन आपको ओपनली बोलना पड़ेगा, मेरे को ये चीज नहीं आता है, मेरे को सिखाओ, तो सिखाएंगे वो लोग। अगर आप मन के बैठे रहोगे कि मेरे को नहीं आता, मैं कैसे बोलूं, शर्म लग रहा है, ये लग रहा है, वो लग रहा है, फिर आप फंसोगे, ऐसे प्रॉब्लम्स आपके साथ भी होगा, ठीक है। एक नंबर वन हो गया कि आप स्केल अप करो, अपने आप से डिसाइड करो क्या करना है, अपने आप ऑब्जर्व करो, पहले दो हफ्ता डिसाइड करो क्या चल रहा है मामला। उसके बाद एटलीस्ट दो साल इंडिया में एक्सपीरियंस लेके आओ अच्छे से अच्छे हॉस्पिटल्स में, और सारा चीजें थोड़ा सा जनरल नॉलेज, ये सारे टॉपिक्स में कंप्यूटर चलाना, ये चलाना, वो चलाना, सारा चीजें अपने आप को एक ओवरऑल एक्सपीरियंस रेडियोग्राफर बना के फिर बाहर के लिए मूव करना। ज्यादा जल्दबाजी नहीं करना। जो लोग स्टूडेंट है मेरे को मैसेज कर रहे हैं कि मेरे को यूके आना, ये आना, आना है, इन लोगों के लिए मैं खास करके बोल रहा हूँ, दो साल से नीचे जो भी एक्सपीरियंस है आप लोग अभी एचवीसी को और यूके की जॉब को साइड में रख दो और फोकस करो काम सीखने के लिए। तीसरा है, अगर आपके साथ ऐसा सिचुएशन होता है यूके आने के बाद, फिर पहले तीन महीने के अंदर अंदर, अगर आप पहले तीन महीने में, कुछ हॉस्पिटल में छह महीने का प्रोविजन होता है, अगर आप पहली बार में पास नहीं करते हो, आप अल्टरनेटिव सोचना शुरू कर दो। जरूर कुछ बुराई नहीं है वापस इंडिया जाने में, आप वापस इंडिया चले जाओ या आप खुद से चले जाओ। पहले ये लोग निकालने से पहले बोलो कि मेरा मम्मी की तबीयत खराब है, ऐसा कुछ है, कुछ करो। दूसरा अल्टरनेटिव प्लान है, अगर आपके पार्टनर आपके साथ में है, उसकी वीजा स्पॉन्सरशिप मिल रहा है, ऐसा कुछ है, तो उनके ऊपर डिपेंडेंट में होके भी आप रह सकते हो। फिर बाद में आप कुछ कोर्स वगैरह भी कर सकते हो, कुछ करके अपना स्किल्स को डेवलप करके फिर आप दोबारा जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये सारे चीजें आपको सोचनी पड़ेगी, लेकिन इस सिचुएशन में कोई आपको हेल्प नहीं कर पाएगा। मैं खुद से, मैं मेरे को भी उन्होंने फोन किया, फोन करके बोला, लेकिन मैं अभी हेल्पलेस हूँ इस, इस मामले में, मैं भी, आप लोग बताओ, मैं अभी कुछ नहीं कर सकता, कोई कुछ नहीं कर सकता। दूसरी बात सबसे जो बुरी लगी मेरे को, सबसे मेरे को जो दिल पे लगा वो वाली बात है, जो मैनेजर है उन्होंने अभी खास करके ये बोला है कि, कि शायद ही वो कोई इंडियन रेडियोग्राफर को दोबारा इस डिपार्टमेंट में रिक्रूट करेंगे।
आप सीवी में झूठ मत बोलो, ठीक है। यहाँ पे इंटरव्यू इजी होता है, इंटरव्यू में ये लोग ज्यादा क्वेश्चन वगैरह नहीं पूछते हैं, क्योंकि उनको पता है कि एसीपीसी मिला हुआ है, बीएससी करा हुआ है, बंदे को आता है, और यहाँ आने के बाद आप सीवी में झूठ बोलते हो, फिर यहाँ आने के बाद फंसते हो। फंसने की बात तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये पूरा ओवरऑल इंडियन कम्युनिटी की नाम खराब होता है। तो ये सारे चीजों से आपको बच के रहना है। अच्छे से स्किल डेवलप करो, अच्छे से पढ़ाई करो, नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं, बार बार पूछो, इंटरनेट पे जाओ, गूगल पे जाओ, अब तो चैट जीपीटी की जमाना है, अपन आई है, जहां मर्जी जाओ, लेकिन सीखो। बाद में आके पछताने से अच्छा है कि पहले ही सीख के आओ, या पहले आओ ही मत। अगर नहीं आता तो आओ ही मत। जरूरी नहीं कि हर बंदे को यूके आना है, हर बंदे को अब्रॉड जाना है, इंडिया में भी बहुत अपॉर्चुनिटीज है। तो ये जो रेडियोग्राफर है इंडिया में कहती थी, कह रही थी कि मैनेजर थी वो, अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, मैमोग्राफी, एमआरआई सब कुछ आती है इनको। फिर इधर आने के बाद आप पता चल रहा है कि तीन बार में प्रोबेशन क्लियर नहीं होता। तो ये सारी चीजें हैं। मैं उस रेडियोग्राफर को डायरेक्टली दोष देना नहीं चाहता, उनकी क्या चल रहा था उसके उतना ज्यादा डिटेल में नहीं समझा रहा, लेकिन ये इंसिडेंट हुआ है, ये रियल इंसिडेंट है और बहुत ही बुरा हुआ है जिनके साथ भी हुआ है। तो आप लोग थोड़ा सा इसको नॉलेज में ले लो, थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी, लर्निंग अपॉर्चुनिटी हिसाब से लो और थोड़ा सा धीरज रखो, सब होगा, धीरे धीरे करना, स्किल सीखो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। बुक वगैरह मैंने बहुत सारे बुक्स वगैरह बोला हुआ है, वो बुक्स आप पढ़ो। अगर फिर भी आप लोगों को कुछ पीडीएफ वगैरह, बुक्स वगैरह, रेडियोग्राफी रिलेटेड स्टडी मटेरियल वगैरह चाहिए, आपको मेरे को लिंक्डइन पे मैसेज करो। इंस्टाग्राम पे बुक सेंड नहीं होते। जो लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बुक देने के लिए बोलते हैं, मैं कैसे भेजूंगा? इंस्टाग्राम में बुक पीडीएफ वगैरह सेंड नहीं होते। लिंक्डइन पे मैसेज करो, मैं देने की कोशिश करूंगा। ठीक है, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है।